घर के मंदिर के कुछ जरूरी नियम। नंबर एक, वास्तु के अनुसार आपके घर का मंदिर हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ ही होना चाहिए। नंबर दो, पहले के ज़माने से यह मान्यता है कि मंदिर में एक भगवान या देवी की एक से अधिक मूर्ति या तस्वीर नहीं होनी चाहिए। अब यदि ऐसा पहले से है तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, बस आपको इन्हें आमने-सामने नहीं रखना चाहिए। नंबर तीन, आप जिस भी भगवान या देवी की पूजा कर रहे हों, पूजा शुरू करने से पहले यह देख लें कि कहीं वो मूर्ति खंडित तो नहीं है या तस्वीर फटी हुई तो नहीं है। यदि ऐसा है तो आप उन्हें घर से बाहर किसी पेड़ के नीचे रख दें या किसी बहते जल में, जैसे कि नदी में विसर्जित कर दें। लेकिन खंडित शिवलिंग एक अपवाद है, उसकी आप पूजा कर सकते हैं। खंडित शिवलिंग की पवित्रता बनी रहती है। नंबर चार, आपको घर के मंदिर की ओर यानी पूर्व या उत्तर दिशा में पैर रखकर नहीं सोना चाहिए, यह अपशगुन है। नंबर पाँच, आपके घर के मंदिर के सामने या आसपास शौचालय नहीं होना चाहिए। नंबर छः, अपने पूर्वजों की तस्वीर मंदिर में स्थापित नहीं करनी चाहिए। इन्हें आप मंदिर से बाहर अलग से किसी आले में रखें। यदि आपके पास कोई और जगह नहीं है तो आप उनकी तस्वीर को भगवान से नीची जगह पर रखें। नंबर सात, देवताओं एवं देवियों की सौम्य रूप वाली तस्वीर ही मंदिर में रखें। उनके रौद्र रूप वाली कोई भी तस्वीर या मूर्ति न लगाएं तो अच्छा है। नंबर आठ, यदि आपके घर में मंदिर है तो आप वहां रोज पूजा कीजिए। मंदिर को दिन में बंद नहीं करना चाहिए। आप जिस भी दिए से पूजा करें, ध्यान रखिए कि वो खंडित न हो। नंबर नौ, इतना ध्यान रखना जरूरी है कि तस्वीरों को या मूर्तियों को एक एक इंच की दूर पर रखना चाहिए। नंबर दस, शनिदेव या शनि महाराज और भैरव जी की तस्वीर या मूर्ति घर के मंदिर में नहीं रखनी चाहिए। नंबर ग्यारह, भगवान के सामने केवल धूप अगरबत्ती जलाकर पूजा करने से कुछ नहीं होगा। ऐसे शायद आप भी खुद से प्रसन्न नहीं होंगे। भगवान की पूजा बिना भोग के अधूरी है। हर सुबह भगवान को भोग अवश्य लगाएं। इसमें आप खुद के सामर्थ्य अनुसार भोग लगा सकते हैं, बस प्याज और लहसुन का भोग न लगाएं।